Hello friends, JavaScript सीखने की सीरीज में एक बार फिर से आपका स्वागत है। और आज इस वीडियो में हम कुछ JavaScript के अंदर नई चीज़ों को सीखेंगे। और यदि आपने इस सीरीज का जो फर्स्ट वीडियो है उसे अभी तक नहीं देखा तो सबसे पहले उस वीडियो को देखिए ताकि इस वीडियो को समझने में आपको कोई प्रॉब्लम ना आए। तो ऊपर आ रहे आई बटन पर क्लिक करके उस वीडियो को देख लीजिए, लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दूंगा, आप वहां से भी इस वीडियो को देख सकते हैं। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। मैं हूं अभिषेक और आप देख रहे हैं micro solution. Friend, video देखना स्टार्ट करने से पहले यदि आप चैनल पर नए आए हैं तो कुछ इस तरह से रेड बटन को दबाकर चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन बटन को दबाकर ऑल नोटिफिकेशन को सेलेक्ट कर लीजिए, क्योंकि जब भी मैं आपके लिए वीडियो अपलोड करूं तो उसका नोटिफिकेशन आपको आसानी से मिल जाए। आज के इस वीडियो में फ्रेंड हम जानेंगे कि इनर एच टी एम एल का यूज JavaScript में कैसे किया जाता है। ये इनर एच टी एम एल एक मेथड होता है जो complete document dot get element by I D के जरिए काम करता है। देखिए यहाँ पर हमने एक मेथड का यूज किया जिसका नाम है document dot get element by I D dot inner H T M L. उसके बाद हमने लिखा हुआ equal to four plus five, यानी जब हम फोर प्लस फाइव को प्रिंट करेंगे तो हमारे सामने आउटपुट आएगा नाइन। लेकिन ये नाइन किस तरह से आया, कैसे हुआ, वो चीज़ हम आज इस वीडियो में समझने वाले हैं। तो इसके लिए देखिए हमने एच टी एम एल का एक टैग होता है जो अब मैंने ऑलरेडी आपको अपने एच टी एम एल वाले वीडियो में समझाया हुआ था। यदि आपने उन वीडियो को भी नहीं देखा तो आप देख लीजिए। यहाँ पर हमने एक टैग यूज किया जिसका नाम है पैराग्राफ टैग, और पैराग्राफ टैग के लिए एक आईडी है जिसे हमने सेट कर दिया डेमो के नाम से, यानी पैराग्राफ टैग की एक आईडी बना दी डेमो। अब जो मेथड होता है JavaScript का document dot get element by I D, उसके अंदर मैंने इस आईडी को पास किया, डेमो वाले आईडी को। यानी जब ये मेथड चलेगा तो पैराग्राफ टैग की वजह से जो सामने लिखा हुआ है वो प्रिंट हो जाएगा, यानी पैराग्राफ टैग उसको पैराग्राफ में बदल देगा, साथ ही ये भी अपना काम कर देगा और चीज प्रिंट हो जाएगी। तो फोर प्लस फाइव, जो फोर प्लस फाइव यहाँ हमारे सामने लिखा हुआ है, इसका जो आउटपुट है नाइन, वो रिजल्ट के रूप में प्रिंट हो जाएगा। तो document dot get element by I D का यूज कुछ इस तरह से कर सकते हैं हम। तो चलिए इसका आउटपुट देखते हैं कि कैसे इसने काम किया। तो देखिए फ्रेंड, नोटपैड प्लस प्लस में हमने इसे ऑलरेडी टाइप करके रखा हुआ है, तो इसको चलिए सेव कर लेते हैं। सेव में यहाँ पर इसे एग्जाम्पल वन के नाम से सेव कर रहा हूँ, dot H T M L हमने इसको एक्सटेंशन दे दिया और यहाँ पर इसे सेव कर दिया। तो अब इसका आउटपुट देखते हैं हम कि इसका आउटपुट क्या आएगा। देखिए हमारी ब्राउजर की फाइल यानी एच टी एम एल file यहाँ पर दिखाई दे रही है, इसे हमने डबल क्लिक करके ओपन कर लिया। तो देखिए फ्रेंड, आउटपुट हमारे सामने आ चुका है और रिजल्ट के रूप में क्या आ रहा है यहाँ पर नाइन। तो ये नाइन कैसे आया एक बार हम कंपेयर करके कोड के साथ देख लेते हैं। तो देखिए फ्रेंड, जो document dot get element by I D में हमने डेमो जो हमने पैराग्राफ टैग के लिए आईडी सेट करी थी उसकी वजह से पैराग्राफ बन गया। और यहाँ पर जो ये JavaScript वाला काम था, JavaScript की हेल्प से ये क्या हो गया, ऐड होके हमारे ब्राउजर में शो हो गया। JavaScript ने तो क्या करा, कैलकुलेशन करी और पैराग्राफ टैग ने इसे यहाँ पर प्रिंट किया। यदि देखिए फ्रेंड आप चाहते हैं कि थोड़ा डार्क दिखाई दे तो आप पैराग्राफ टैग की जगह यहाँ पर कुछ और भी यूज कर सकते हैं। जैसे मैं यहाँ पर एच टू यूज करके दिखाता हूँ। अगर आपने यहाँ पर एच टू एक आईडी बना ली, आईडी को तो हमने डेमो ही रखा है यहाँ पर नाम, और इसे हमने यहाँ पर कॉल कर लिया। तो JavaScript का जो ये यहाँ पर मेथड है, ये मेथड क्या करेगा, फोर प्लस फाइव को ऐड करके दिखाएगा, लेकिन एच टू की वजह से डार्क आएगा। तो चलिए इसे सेव कर देते हैं और एक बार इसे रिफ्रेश करके इसका आउटपुट देखते हैं। तो देखिए नाइन जो है इस बार डार्क आया, क्योंकि एच टू क्या होती है, एक हेडिंग होती है और हेडिंग की वजह से थोड़ा सा आपको अलग दिखाई दे रहा होगा। तो आपको I think ये समझ में आ गया होगा कि ये मेथड का काम क्या है और यहाँ पर आप कुछ भी इस तरह से आईडी बनाकर सेट कर सकते हैं। फ्रेंड नेक्स्ट है हमारे पास विंडोज डॉट अलर्ट नाम का JavaScript के अंदर एक मेथड होता है। इस मेथड की हेल्प से आप क्या कर सकते हैं, जैसे आप JavaScript की इस फाइल को लोड करेंगे यानी आप इसे ब्राउजर में ओपन करेंगे तो सबसे पहले ये मेथड चलेगा और ये मेथड चलेगा तो आप चाहे तो कुछ भी प्रिंट कर सकते हैं, आप कैलकुलेशन कर सकते हैं। तो चलिए इस एग्जाम्पल को हम प्रैक्टिकल के जरिए समझते हैं। तो देखिए फ्रेंड, हमने इस एग्जाम्पल को ऑलरेडी टाइप करके रखा हुआ है, तो चलिए इसे सेव कर लेते हैं। इसे मैं example two dot H T M L के नाम से सेव कर रहा हूँ। चलिए अब इसका आउटपुट देखते हैं। तो देखिए फ्रेंड, हमारे सामने जो एग्जाम्पल टू वाली फाइल है वो आ चुकी है और इसे अब हम ओपन करके देखेंगे। तो जैसे हमने इस फाइल को ओपन करा तो देखिए आपके सामने यहाँ पर एक मैसेज आ गया कि this page says nine nine, तो रिजल्ट आ गया हमारा। और आपको यहाँ पर एक डायलॉग बॉक्स दिखाई दे रहा होगा। तो फ्रेंड ये जो डायलॉग बॉक्स है ये हमारा विंडोज डॉट अलर्ट नाम के मेथड की वजह से ही आया है। यानी उसका यूज करते हुए आप क्या कर सकते हैं, जैसे आप फाइल को लोड करें और शुरुआत में जब आउटपुट दिखाना चाहते हैं तो आप करवा सकते हैं। ठीक है फ्रेंड, तो एक बार हम कंपेयर करके देख लेते हैं हमारे आउटपुट के साथ। तो देखिए फ्रेंड, ये जो डायलॉग बॉक्स है ये विंडोज डॉट अलर्ट की वजह से ही यहाँ पर डिस्प्ले हुआ है। तो इस मेथड का काम क्या है, ऐसा कुछ डायलॉग बॉक्स बनाकर यदि आप डिस्प्ले कराना चाहते हैं तो इसकी हेल्प से करवा सकते हैं। अब फ्रेंड हम बात करेंगे कि JavaScript में function होते क्या हैं। function देखिए किसी भी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में सेम ही होता है, function की डेफिनेशन सभी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज के लिए सेम ही है। वो यह है कि a JavaScript function is a block of code which is designed to perform a particular task. यानी function बनाते ही इसलिए हम किसी पर्टिकुलर टास्क को करने के लिए, यदि आपको किसी टास्क को बार बार कोड के जरिए करना पड़ रहा है तो आप क्या करिए, उस कोड का एक function बना लीजिए और function की हेल्प से आप उस पर्टिकुलर टास्क को बार बार रिपीट करवा सकते हैं, आपको बार बार कोडिंग करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो यहाँ JavaScript की हम बात करें तो JavaScript में function को कैसे बनाया जाता है, उसके लिए देखिए सबसे पहले आपको function कीवर्ड लगाना है, उसके बाद आपको function का कोई भी नाम रखना है, उसके बाद आप यहाँ पर अंदर पैरामीटर्स पास करेंगे, यानी आपको function कितने आर्ग्यूमेंट वाला बनाना है। उसके बाद आपको अपनी function की बॉडी लिखनी होगी जो function के कॉल होने पर चलेगी। तो चलिए इसे हम एग्जाम्पल से समझते हैं ताकि आपको आसानी से समझ में आ जाए।
तो देखिए फ्रेंड, मैंने आपके लिए यहाँ पर एक function का example बना के रखा हुआ है, इसके जरिए मैं आपको function समझाता हूँ, ध्यान दीजिएगा। तो यहाँ पर देखिए सबसे पहले हमने क्या करा कि एक एच वन यहाँ पर आईडी तैयार कर ली, उसको नाम दे दिया डेमो। यानी डेमो मैंने एच वन जो टैग होता है हेडिंग टैग, उसके लिए एक आईडी तैयार कर लिया है जिसे हमने नाम दिया हुआ है डेमो। यानी जहां भी हम एच वन कॉल करेंगे, यानी डेमो कॉल करेंगे, वहां पर एच वन टैग अप्लाई हो जाएगा। यानी इस आईडी को कॉल करने पर एच वन टैग अप्लाई हो जाएगा। फिर हमने स्क्रिप्ट टैग के अंदर यहाँ पर function बनाया। तो function बनाने के लिए मैंने फ्रेंड आपको सिंटेक्स में क्या बताया था, सबसे पहले आपको function कीवर्ड लगाना है, फिर आपको function का नाम रखना है। तो यहाँ पर हमने my function नाम से function को बना लिया। उसके बाद हमने यहाँ पर दो आर्ग्यूमेंट वाला function बनाया, एक ए और एक बी, यानी दो पैरामीटर यहाँ पर हमने यूज करें, एक ए यूज करा एक बी यूज करा है। यानी जब ए और बी में जो वैल्यू आए वो वैल्यू यहाँ पर ऐड होकर, यानी ए प्लस बी होकर रिटर्न कर दी जाए वापस function को, यानी उसको जिसने इस function को कॉल करा है। यानी my function जहां पर कॉल होगा वहां पर वैल्यू ऐड होकर क्या हो जाएगी, रिटर्न हो जाएगी। तो देखिए इस function को कॉल कहां पर किया हुआ है, इसे कॉल किया है document dot get element by I D dot inner H T M L equal to यहाँ पर, ये देखिए यहाँ आपको दिखाई दे रहा है जहाँ मैं आपको सेलेक्ट करके दिखा रहा हूँ my function, यानी हमने इसे यहाँ पर कॉल किया। कॉल करना मतलब यूज किया। तो, तो जैसे हम इस H T M L page को सेव करके ओपन करेंगे ब्राउजर में, तो सबसे पहले my function call होगा। तो जैसे ही my function call होगा, यानी हम इसे चलाएंगे और यहाँ पर हमने टू एंड थ्री पास किया हुआ है, तो ये टू किसके अंदर पास हो जाएगा, ए के अंदर, और ये थ्री किसके अंदर पास हो जाएगा, बी के अंदर। फिर क्या होगा, ए और बी आपस में ऐड हो जाएंगे और रिटर्न कर दिए जाएंगे, यानी तीन और दो पांच क्या होगा, रिटर्न हो जाएगा वापस यहाँ पर। तो यहाँ पर सामने रिटर्न हुआ किसके, inner dot H T M L के। तो यहाँ पर क्या आ जाएगा आउटपुट में फाइव, लेकिन ये फाइव कैसा आएगा, हेडिंग के फॉर्मेट में आएगा। और हेडिंग के फॉर्मेट में क्यों आएगा, क्योंकि आईडी के रूप में हमने डेमो को कॉल किया है और डेमो हमने यहाँ पर किसके किसकी आईडी बनाई है, हेडिंग की। तो ये वाला काम तो मैं आपको शुरुआत वाले एग्जाम्पल में बता चुका था कि यदि आपको ऐसे कुछ कॉल करना हो तो कैसे करते हैं, ऐसे करते हैं। तो ये जो आउटपुट है इस function का, वो आउटपुट हेडिंग के रूप में यहाँ पर डिस्प्ले होगा। बाकी हमने इसके अंदर क्या करा है, function को बनाना सीखा है और function को कॉल कैसे किया जाता है वो देखा है। तो कॉल हमने यहाँ से किया तो टू एंड थ्री इसमें गया, ऐड होकर वापस रिटर्न हो गया, तो फाइव हमारे सामने आउटपुट आएगा, लेकिन हेडिंग फॉर्मेट में आएगा। तो चलिए मैं इसे सेव करके फिर एक बार और आपको समझा दूंगा। तो सेव करके हम इसका आउटपुट देखते हैं। इस बार हम इसको एग्जाम्पल थ्री से सेव कर देते हैं। तो देखिए फ्रेंड, ये रही हमारी एग्जाम्पल थ्री वाली एच टी एम एल file, इसे ओपन कर लेते हैं। तो यहाँ पर देखिए आउटपुट आ चुका है फाइव, और फाइव कैसा आया है, एच वन हेडिंग के फॉर्मेट में आया है। तो एक बार और हम कोड के साथ कंपेयर करके देख, तो देखिए फ्रेंड, यहाँ पर हमने पैराग्राफ टैग यूज़ किया था और इसमें जो लिखा हुआ था वो एज it is यहाँ पर पैराग्राफ बन गया। हमने जो यहाँ पर document dot get element by I D में डेमो को कॉल किया था, तो डेमो एच वन की वजह से कैसा हो गया यहाँ पर, आ, क्योंकि डेमो क्या था, I D था, तो यहाँ पर फाइव कैसा आ रहा है, एच वन आ रहा है। और बाकी जो my function हमने कॉल किया था, कॉल मतलब यहाँ पर यूज किया, तो यहाँ पर आप देख पा रहे हैं ये रहा my function नाम का फंक्शन, और टू एंड थ्री किस में पास हो गया था, ए और बी में, और ये रिटर्न हो गया एड होकर। तो एक बार देखिए मैं वैल्यू चेंज करके दिखाता हूँ आपको, टू की जगह मैं यहाँ पर टेन कर देता हूँ और इसे सेव करते हैं और यहाँ पर इसे हम रिफ्रेश करके देखते हैं। तो देखिए थर्टीन हो गया। क्यों हो गया? क्योंकि इस बार टेन किस में पास हो गया, ए में, और थ्री बी में, बाकी ऐड होकर क्या हो गया थर्टीन, वापस थर्टीन रिटर्न हो गया। तो इस तरह से आप कोई भी कैलकुलेशन कर सकते हैं फ्रेंड। तो यहाँ पर आप कोई भी फंक्शन का नाम दीजिए, कोई भी टास्क करिए, इस तरह से आप कर सकते हैं। चलिए फ्रेंड, मैं आपको अब एक एग्जांपल और दिखाता हूँ फंक्शन का, आपको और अच्छा क्लियर हो जाएगा। इसमें मैंने थोड़ा सा अलग तरह से फंक्शन को यूज किया है। तो देखिए फ्रेंड, आपके सामने एक और एग्जाम्पल आ गया है। इस एग्जाम्पल में भी हमने फंक्शन बना रखा है, बाकी हमने यहाँ पर आईडी बनाई हुई है जो हमने एच वन टैग के लिए डिसाइड करी हुई है, डेमो वाली आईडी। और इसके बाद हमने वापस एक फंक्शन बनाया है जिसका नाम रखा है यहाँ पर my function, और इस बार इसकी बॉडी में हमने कैलकुलेशन नहीं कराई। एक मेथड होता है JavaScript में जिसका नाम होता है अलर्ट, इसे आप अलर्ट फंक्शन बोल सकते हैं, मेथड बोल सकते हैं। तो ये जो अलर्ट होता है इसकी ब्रैकेट में आप जो भी चाहे वो प्रिंट करवा सकते हैं, आप चाहे तो कैलकुलेशन करा सकते हैं। और ये अलर्ट भी कैसे काम करेगा, जब फंक्शन कॉल होगा तब। तो देखिए इसका भी आपको भी आउटपुट पता लग जाएगा कैसे आया। जैसे विंडोज डॉट अलर्ट था वैसे एक अलर्ट भी होता है। तो इसे आगे मैं किसी और एग्जाम्पल में ये बताऊंगा कि बटन के साथ आप अलर्ट फंक्शन को कैसे कॉल करवा सकते हैं। इस एग्जाम्पल में मैंने सिंपली इसे फंक्शन के अंदर यूज किया हुआ है। अब देखिए ये कैसे चलेगा। ये फंक्शन है हमारा, यहाँ से लेकर यहाँ तक हमारा पूरा फंक्शन है। तो सबसे पहले जैसे हम इस H T M L file को ओपन करेंगे सेव करने के बाद, तो ये वाली लाइन चलेगी, और ये लाइन चलेगी तो यहाँ पर हमने ये फंक्शन को कॉल कर रखा है my function को। तो ये जैसे ही फंक्शन कॉल होगा तो अलर्ट फंक्शन चल जाएगा, क्योंकि इसकी बॉडी में क्या लिखा हुआ है, ये अलर्ट फंक्शन लिखा हुआ है। तो अलर्ट फंक्शन चलेगा तो ये welcome dot JavaScript चल जाएगा। तो इस तरह से कुछ अलर्ट फंक्शन काम करता है। तो जैसे ही मैं आपको इसका आउटपुट दिखाऊंगा आपको बिल्कुल क्लियर हो जाएगा कि कैसे काम करता है। तो चलिए इसे सेव करके इसका आउटपुट देख लेते हैं। इसे हम एग्जाम्पल फोर के नाम से सेव कर देते हैं। तो ये रही फ्रेंड हमारी वो एग्जाम्पल फोर वाली एच टी एम एल file. इसे हम जैसे ही ओपन करेंगे तो आप देखिए फ्रेंड, विंडोज डॉट अलर्ट की तरह ये भी हमारे सामने आया, जिसकी हेल्प से आप क्या कर सकते हैं, ऐसे कुछ भी डायलॉग बॉक्स में प्रिंट करवा सकते हैं। आप चाहे तो कैलकुलेशन भी इसमें करवा सकते हैं। तो चलिए मैं एक बार आपको कैलकुलेशन भी करवा के दिखा देता हूँ। तो फ्रेंड जहाँ लिखा हुआ है welcome to JavaScript, यहाँ पर हम कोई भी कैलकुलेशन करा सकते हैं। इसके ब्रैकेट में हम टाइप कर सकते हैं। देखिए मैंने यहाँ पर टाइप कर दिया टू प्लस फाइव, और अब मैं इसे सेव करके वहां जाकर उसे ओपन करूंगा फाइल को या रिफ्रेश कर दूंगा। तो देखिए आउटपुट में क्या आ जाएगा, आप खुद देखिएगा। फाइल ये रही हमारी, इसे हम ओपन करते हैं।
तो देखिए जो हमारे सामने डायलॉग बॉक्स आया उसमें हमारे सामने सेवन आ चुका है। तो जैसे ही फाइल एग्जीक्यूट हुई अलर्ट फंक्शन ने अपना काम करा और यहाँ पर हमारे सामने आउटपुट आ चुका है। तो फ्रेंड इस तरह से हम JavaScript में फंक्शन बना सकते हैं। अब मैं आपको कुछ प्रैक्टिस के लिए क्वेश्चंस दे रहा हूँ। इन क्वेश्चंस में आपको JavaScript functions का यूज करना है और JavaScript प्रोग्राम बनाने। और यदि आपसे क्वेश्चन सॉल्व नहीं होते हैं तो आप मुझे कमेंट करके बता दीजिएगा। आप मुझे मेल भी कर सकते हैं, मैं आपको मेल के जरिए इन क्वेश्चंस के सॉल्यूशन प्रोवाइड करवा दूंगा। सो फ्रेंड आज की वीडियो में तो इतना ही, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। यदि आपको वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करिए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर जरूर करिए और यदि आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए। Thanks for watching.